Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 17th of June 2024. तो गाइस आज है तारीख 17 जून 2024 और है मंडे। देखेंगे आज के द हिंदू कंप्लीट न्यूज़पेपर को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है तीस्ता रिवर को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे comment सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। वैसे तो हम लोग डेली बेसिस पे एक प्रीलिम्स का क्वेश्चन यानी प्रैक्टिस क्वेश्चन भी सॉल्व करते हैं। आज मैंने कोई क्वेश्चन नहीं लिया है, कल से वापस से क्वेश्चंस लेना शुरू करेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर बातें कर लेते हैं। यहाँ पे कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूँ और आपसे कुछ सजेशंस भी चाहिए, तो उस बात को ध्यान से सुनिएगा, फिर उसके थोड़ी देर बाद हम अपने सेशन को शुरू करेंगे। सबसे पहली चीज़, प्रीलिम्स 2024 का पेपर कल ऑलरेडी समाप्त हो चुका है, ठीक है। बहुत सारे लोगों का पेपर बहुत अच्छा गया। क्यों? क्योंकि 2023 के कंपैरिजन में अब की बार का जो प्रीलिम्स का पेपर था वो काफ़ी आसान था दोस्तों, ठीक है। अब बिल्कुल आसान भी नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी पिछले साल के कंपैरिजन में तो आसान था, स्पेशली ऑप्शंस के अंदर में। ऑप्शंस में एलिमिनेशन टेक्निक वापस से यहाँ पर UPSC ने प्रेजेंट कर दी है, ठीक है। वो टेक्निक वापस से यहाँ पर देखने को मिली, क्योंकि पिछले साल तुक्केबाजी से ज़्यादा सॉल्व हो रहे थे, अब की बार ऐसा नहीं था। और अब की बार जो पेपर है वो स्लाइटली प्रिडिक्टिव आप कह सकते हो थोड़ा सा था, यानी कि थोड़ा Current Affairs बेस्ड था। Current Affairs का एक बहुत मेजर रोल हो चुका है UPSC में, ये नो डाउट सभी को पता चल चुका होगा। पिछले साल से जो कितने सारे प्रीलिम्स हो चुके हैं दोस्तों, वहां पे Current Affairs का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है। मैं आपको बता रहा हूं, ये जो अपने केवल वीडियोस होते हैं, यहाँ पे कोई मैं स्टैटिक चीज़ तो आपको पढ़ाता नहीं हूँ, कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ा रहा, केवल Current Affairs ही कवर करता हूँ। और केवल Current Affairs है दोस्तों, यहाँ पर अब की बार के पेपर में थर्टी प्लस क्वेश्चंस यहाँ पर आए हैं अपने वीडियोज में से। ये कल वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, चैनल पर है ये वीडियो, प्लीज एक बार जाकर उसको देखिए। हर एक चीज़ को एविडेंस के साथ में मैंने आपको दिखाया है कि कौन सी तारीख को कब पढ़ाया है मैंने, वीडियोस में कहाँ कहाँ पर क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट हैं, कौन सी लाइन में क्या लिखा हुआ है, sentence to sentence, line to line चीज़ें मैच कर रही हैं दोस्तों। और ऐसा केवल 2024 यानी अब की बार नहीं हुआ है, मतलब ऐसा कोई तुक्केबाजी नहीं है दोस्तों। इससे पहले 2022 का पेपर का एनालिसिस भी मैं कर चुका हूं, उस समय पर भी 30 प्लस क्वेश्चन वीडियोज में से थे डायरेक्टली। वो वाला वीडियो अभी भी अपलोड है चैनल पे, उसको भी चेक कर सकते हैं, सब एविडेंसेस आपको मिलेंगे। फिर उसके बाद 2023 का जो लास्ट ईयर का बताया जा रहा था सबसे टफ प्रीलिम्स है, है ना, उसमें अब की बार कट ऑफ वगैरह कम चला गया था तो 2023 में, उस पेपर में भी 230 प्लस प्रश्न जो है, क्वेश्चंस जो है वो अपने वीडियोज में से थे।
तो कहने का मतलब है कि लगातार वीडियोस में से बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपको ये जो video है उसको लाइफ का या अपनी प्रिपरेशन का एक हिस्सा बनाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो। मैं आपको ये बोलूँगा क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मैं बहुत डेप्थ में कवर कर रहा हूँ। इस वजह से कई सारे लोग यहाँ पर कहते हैं सर बहुत ज़्यादा डेप्थ में चले जाते हो, कई सारे आर्टिकल्स में जाना ज़रूरी है। आपने क्वेश्चन देखे होंगे कैसे कैसे पूछे गए, बट क्योंकि डेप्थ में पढ़ा था तो हम यहाँ पे उसको सॉल्व कर पा रहे हैं, समझ गए। फिर एक चीज़ और भी है दोस्तों, ये याद रखिएगा, आप पूरे साल प्रिपरेशन कर रहे हैं, आठ आठ घंटे नौ नौ घंटे पढ़ रहे हैं डेली बेसिस पे, आपको डेली बेसिस का बस एक से डेढ़ या दो घंटा भी मैक्सिमम बता रहा हूँ, दो घंटा आपको यहाँ पर एक video पर देना है। थोड़ा समय, दो घंटा यहाँ पर एक video पे आप दे सकते हो आराम से। फिर उसके बाद जो आपका बचा टाइम उस पर स्टैटिक पे पोर्शन पे ध्यान दे लेना, क्योंकि साल ब साल लास्ट तीन साल से आप देख पा रहे हो, मतलब एक ही जगह से थर्टी प्लस क्वेश्चंस आ जाना, यानी आपके सिक्सटी मार्क्स कवर हो रहे हैं और कट ऑफ जा रहा है सेवेंटी फाइव, एटी, एटी फाइव। तो आप स्टैटिक भी तो पढ़ोगे, क्योंकि स्टैटिक के भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, ऐसा नहीं है कि स्टैटिक छोड़ दिया गया है। तो आपके एक ही जगह से, एक ही सोर्स से इतनी सारी चीज़ें कवर हो रही हैं तो वो मैटर करता है। इसलिए बोल रहा हूँ यहाँ पे इसको, इस video को अपने प्रिपरेशन का हिस्सा बनाना ज़रूरी है, क्योंकि एक साल की बात नहीं है, पिछले तीन सालों का डेटा मैंने आपके सामने यहाँ पे प्रेजेंट किया। इस video को एक बार ज़रूर से जाकर देख लेना, कल मैंने अपलोड किया हुआ है, सारे क्वेश्चंस यहाँ पे मैंने आपको दिखाए हुए हैं। दूसरी बात, एक चीज़ मैंने बहुत इंटरेस्टिंग देखी है और एक चीज़ मैं आपको क्लियरली यहाँ पे बता दूं कि कई सारे लोग यहाँ पर बोलते हैं कि केवल एक सोर्स पर स्टिक रहो, ठीक है, Current Affairs के लिए केवल एक सोर्स कवर करो और उसके अलावा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। ऐसा कई सारे लोग कहते होंगे, टॉपर्स के आपने जो है इंटरव्यूज़ वगैरह देखे होंगे, बहुत सारी चीज़ें देखी होंगी, बट दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। केवल आप अगर The Hindu पे ही स्टिक रहते ना, इस बार की मैं बात कर रहा हूँ, तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे थे जो आप छोड़ने वाले हैं, छोड़ देते। क्योंकि अब की बार आपने एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखी होगी, लास्ट ईयर हमारे चैनल पर कॉपीराइट स्ट्राइक आया था, फिर मैंने यहाँ पे वीडियोस के अंदर में कुछ चेंजेस करे और वो चेंजेस मतलब समझ लो पॉजिटिव वे में ही हो गया। ये पेपर ने हमें ये दिखाया पॉजिटिव वे में कैसे हो गया। पहले मैं केवल और केवल न्यूज़पेपर पे ही स्पेशली फोकस करता था, फिर मैंने धीरे धीरे चीज़ों को थोड़ा सा वाइड किया। इंडियन एक्सप्रेस का कुछ इंपॉर्टेंट डेटा मिला वो मैंने इंक्लूड कर दिया, लाइव मिंट का इंपॉर्टेंट डेटा मिला वो मैंने इंक्लूड कर दिया। तो इस तरीके से चीज़ों को कवर किया और मैंने यहाँ पर वो चीज़ें रियलाइज़ करी दोस्तों, देखा कि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो दूसरे सोर्सेज से भी पूछे जा रहे हैं और डायरेक्टली ही पूछे जा रहे हैं। तो कहने का मतलब है एक सोर्स पे स्टिक रहना, काफ़ी सारे क्वेश्चंस को आप छोड़ने वाले हो। तो इससे अच्छा एक पूरा का पूरा डेटा कवर करके चलो। अब ये नहीं कह रहा मैं कि आप ये भी पढ़ो वो भी पढ़ो, हर एक सोर्स को अपने पास में लेके बैठो, दिन भर उसमें लगा दो, नहीं, ऐसा नहीं करने की ज़रूरत है। उसमें मैं आपकी हेल्प करूंगा, मैं आपको बता रहा हूँ किस तरीके से। आपने देखा होगा, हाँ एक चीज़ और, कल का जब ये video देखोगे ना जो मैंने अपलोड किया है, इसमें से ज़्यादातर क्वेश्चंस वो वाले हैं जो जिस जो हमने पढ़े हैं लगभग कह सकते हो कि एक फरवरी से लेकर लगभग एक अप्रैल के बीच तक, फरवरी मार्च के आसपास यहाँ पे हमने जो टाइम पीरियड है इसमें वही साठ सत्तर दिन जो थे अपने एनालिसिस चला है। इस समय से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए और उस समय पर जो अपना video था दोस्तों वो मिक्स वाला video था। कहने का मतलब है जो मॉर्निंग में पाँच बजे अपलोड होता है इंडियन एक्सप्रेस वाला, वो भी मैंने The Hindu में इंक्लूड कर दिया था। दोनों मिला के कंपाइल करके हम डिस्कस कर रहे थे और नो डाउट मॉर्निंग वाले video का इंपॉर्टेंस बहुत था। उससे भी मतलब मैंने बहुत कम ही दिनों में वो video चलाया है, लेकिन उससे भी बहुत क्वेश्चंस आए हैं, है ना, उस वाले मॉर्निंग वाले video से भी। लेकिन वो बहुत दिन बहुत कम दिन चला पाया। ये मेरी मिस्टेक है। हाँ, ये भी गलती हुई है मेरी कि अब की बार कंटेंट थोड़ा सा कम हुआ है, क्योंकि दोस्तों पर्सनल बहुत सारे इश्यूज हुए लाइफ में, मतलब फिर भी चीज़ों को थोड़ा सा थोड़ा टैकल कर करके यहाँ तक पहुँच गए। मुझे अब की बार लग नहीं रहा था कि प्रीलिम्स में अपने video से बहुत सारी चीज़ें आएंगी, मतलब मुझे ऐसा लगता नहीं था जैसे लास्ट ईयर हुआ था, क्योंकि अब की बार कंटेंट में कमी हुई है। डेफिनेटली उसको मैंने कल भी एक्सेप्ट किया था और आज भी एक्सेप्ट करता हूँ। बट अब से जो नेक्स्ट ईयर के लिए जो प्रिपेयर कर रहे हैं, 2025 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए कंटेंट में कोई कमी नहीं होने वाली। कल से आपको बहुत ही ज़्यादा पावरफुल video मिलेगा। वो कैसे आपको कल पता चल जाएगा। उसकी पूरी की पूरी जो प्रिपरेशन है वो कर रखी है, चल रही है। इवन कल जब मैंने ये video रिकॉर्ड किया उसके बाद से ही मैंने यहाँ पर चीज़ों को सेट करना शुरू कर दिया है, ऑर्गेनाइज करना शुरू कर दिया है। और कल से आपको एक बहुत बढ़िया video मिलेगा जिसमें Current Affairs के हर एक टॉपिक स्टैटिक पोर्शन के साथ में कवर होंगे, यानी कि आपका जीके कवर हो रहा होगा जो करंट इश्यूज हैं, प्लस स्टैटिक डेटा भी कवर हो रहा होगा। आप लोगों से मैं एक सजेशन ये मांगना चाहता था, आप लोग मुझे बताइए कि जो मॉर्निंग वाला video है, ये वाला video है, दोनों को कंबाइन कर दिया जाए क्या? ठीक है, अगर हम कंबाइन कर देते हैं तो रेगुलर बेसिस पर ये वीडियोस मिलते रहेंगे। एक ही जगह पर आपको मेंस के question, short news articles, very short news, editorial, opinion based, long articles, mains के क्वेश्चन, प्रीलिम्स के लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन, वो एक ही video में मिल जाएगा। तो लगभग मैं आपको बता रहा हूँ कि जो video है उसकी लेंथ बढ़ जाएगी। जैसे अभी मॉर्निंग में मान लो 40 मिनट या 50 मिनट का video अपलोड हो जाता है, फिर ये भी एक घंटे का हो जाता है। तो अगर दोनों को कंबाइन कर देते हैं तो लगभग एक घंटा, डेढ़ घंटा या एक घंटा चालीस मिनट का video अपलोड होगा, जो मतलब नॉर्मल है, इतना आप टाइम दे सकते हैं, है ना। लेकिन उस video में हर एक चीज़ कवर हो रही होगी, ये मेरी गारंटी है। तो मैं आप लोगों से वो सजेशन चाहता हूँ, क्योंकि दोस्तों वो चीज़ें आप रियलाइज़ करोगे ये video देख के, और मैंने जब एनालिसिस किया है ना पेपर का और जो मैंने पढ़ाया है उसके बेसिस पर मैं आपको बता रहा हूँ, केवल एक सोर्स पे स्टिक कर पाना और पेपर पे जाके क्वेश्चन ज़्यादा सॉल्व करना मुश्किल है, ठीक है। तो इसके लिए थोड़ा सा यहाँ पे सोर्स को वाइड करना होगा और उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको सारा कंटेंट मैं दूंगा अपनी साइट से, जितने भी यहाँ पर सोर्सेज होंगे सबको मैं लगा दूंगा, दिखाऊंगा कि आर्टिकल ये है, इसमें से यह चीज़ें निकाल कर पढ़नी है, ये नोट्स ऐसे बनेंगे, जैसा मैं अभी करता हूँ वैसे ही समझाऊंगा।
बाकी आप लोग यहाँ पे अपने सजेशन नीचे comment सेक्शन में ज़रूर से लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपसे रेडी हो जाना, स्पेशली कल से मॉर्निंग में जल्दी video भी आएगा। मैं कोशिश करूंगा छः से साढ़े छः के बीच में यहाँ पर video अपलोड कर दूं, जिससे आपका मॉर्निंग में ही टाइम कवर हो जाए। मॉर्निंग में जल्द से जल्द आप video देख लें, नौ बजे तक फ्री होके अपना करंट अफेयर का सारा का सारा मतलब जो डेटा है निपटा के फिर अपना स्टैटिक पोर्शन पे लग जाएं, ठीक है। क्लियर हो गया दोस्तों। तो मैं भी यहाँ पे कोशिश करूंगा अपने अंदर बहुत सारे इंप्रूवमेंट्स, वीडियोस के अंदर इंप्रूवमेंट्स करने की, क्योंकि हम लोग अभी ना अच्छी तरीके से हमने चीज़ों को कवर किया नहीं था इस बार। पिछली बार तो बहुत बढ़िया तरीके से कवर किया था, इस वजह से टफ पेपर होने के बावजूद भी थर्टी क्वेश्चंस आ गए। इस बार थोड़ी ढील छूटी है, क्योंकि दिक्कतें आई दोस्तों चैनल पे भी दो बार वार्निंग आ गई, एक बार कॉपीराइट स्ट्राइक आया, समझ में नहीं आया क्या करा जाए क्या ना करा जाए, दिक्कतें होती चली गई। Video शॉर्ट हुई है, आपको पता होगा पहले जो वीडियोस केवल The Hindu की हुआ करती थी, एक घंटा बीस मिनट से नीचे की हुआ नहीं करती थी, और जो मॉर्निंग वाला video है चालीस पचास मिनट का वो भी हुआ करता था। तो ऑब्वियस सी बात है आर्टिकल्स कवर होंगे। अभी क्या होता है यार, अगर चीज़ें लगा रहा होता हूँ जिसमें कुछ लोगो लगा हुआ है, डर लगता है वार्निंग आ जाएगा, फिर ऐसा सिचुएशन रहता है, ठीक है। लेकिन कोई बात नहीं, चीज़ों को थोड़ा एक्सपैंड करेंगे और अच्छे से समझेंगे। कल मैं आपको सारी चीज़ें शेयर करूंगा, कल का video देख के अपना रिस्पॉन्स दीजिएगा। बट अभी के लिए जो सजेशन मांगा है आपसे उसको नीचे comment सेक्शन में लिखना है, ठीक है। चलिए बहुत बातें हो गई, अब कई लोग लिख देंगे सर टाइम वेस्ट कर दिया, ऐसा कुछ नहीं है यार, काम की बात है। इतना टाइम मैं वैसे कभी नहीं लेता हूँ वीडियोज़ में, आज मैं आप लोगों से बस खाली ये बात कह रहा हूँ। तो अब आते हैं आर्टिकल नंबर वन पर। आज के न्यूज़पेपर में ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हमारे जो आ, कह सकते हो कि यूनियन लॉ मिनिस्टर हैं, अभी हाल ही में यहाँ पर सभी को मंत्रालय बांटे गए हैं, जो यूनियन लॉ मिनिस्टर हैं वह है अर्जुन राम मेघवाल। तो अर्जुन राम मेघवाल जी ने यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है कल और ये बोला है कि जो तीन नए लॉज लेकर आए गए हैं दोस्तों वो एक जुलाई से लागू हो जाएंगे। तीन नए लॉज कौन से, याद आ रहा होगा, लास्ट ईयर हम लोगों ने डिटेल से पढ़ा था। जो तीन अलग अलग हमारे अंग्रेजों के ज़माने के कानून हैं, आईपीसी का नाम सुना है आपने, इंडियन पिनल कोड, इसमें अलग अलग सेक्शंस हैं, है ना, सभी अपराध को इन लॉज के हिसाब से टैकल किया जाता है। आईपीसी के बाद आपने सीआरपीसी का नाम सुना होगा, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर। फिर उसके बाद आपने इंडियन एविडेंस एक्ट का नाम सुना होगा। तो ये तीन अलग अलग यहाँ पे दोस्तों वो लॉज हैं जो ब्रिटिशर्स लेकर आए थे, अंग्रेजों की देन है। इन्हीं लॉज को रिप्लेस किया गया है, लास्ट ईयर ही ये काम कर दिया गया था, रिप्लेस करके नए कानून बनाए गए हैं और उन नए कानूनों को एक जाल एक जुलाई से यहाँ पे हम लोग इम्प्लीमेंट करने वाले हैं, वो यहाँ पर समझाया गया। अब ये नए कानूनों के बारे में थोड़ा बेसिक डिटेल्स पता होनी चाहिए, स्पेशली एग्जामिनेशन के लिए। पहली चीज़ नाम तो ज़रूर से पता होना चाहिए। अब तो देखिए दोस्तों, जो लास्ट ईयर लाए गए थे ना ये लॉ, इंडियन पिनल कोड जो है ये अठारह सौ साठ का लॉ है, ठीक है। तो इसको हमने रिप्लेस किया नए वाले बिल से। नया बिल जो पिछले साल लेकर आया गया था वो था भारतीय न्याय संहिता बिल 2023। फिर जो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर है ये 1973 का लॉ है, इसको रिप्लेस किया गया भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 के माध्यम से। फिर इंडियन एविडेंस एक्ट जो है ये 1872 का कानून है, इसको रिप्लेस किया गया भारतीय साक्ष्य बिल 2023 से।
और कुछ कुछ बदलाव भी यहाँ पर हुए हैं। जैसे यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो आईपीसी था उसमें 511 सेक्शंस हुआ करते थे, अब 511 सेक्शंस ना होके केवल 356 सेक्शंस रहेंगे। ठीक है, यानी 175 सेक्शंस में कुछ चेंजेस यानी अमेंडमेंट भी करे गए हैं, आठ नए सेक्शंस को ऐड करे गए हैं, 22 सेक्शंस को हटाया गया है। ये कुछ बदलाव हुए हैं यहाँ पर आईपीसी में। फिर नया बिल बनाकर यहाँ पे भारतीय न्याय संहिता बिल लेकर आ गए। फिर ऐसी दोस्तों सीआरपीसी में सीआरपीसी में पहले 478 सेक्शंस हुआ करते थे, अब इसमें 533 सेक्शंस होंगे, यानी सेक्शंस बढ़ा दिए गए हैं। 160 सेक्शंस में बदलाव किया गया है, 9 सेक्शंस ऐड करे गए हैं और 9 ही सेक्शंस हटाए भी गए हैं इसमें से। फिर ऐसे ही दोस्तों इंडियन एविडेंस एक्ट की जब बात आती है तो इसमें 167 सेक्शंस हुआ करते थे, इनको हटाकर अब यहाँ पे इसमें 170 सेक्शंस होंगे नए वाले इस लॉ में, भारतीय साक्ष्य बिल के अंदर में। तेईस सेक्शंस को यहाँ पर चेंज किया गया है, एक सेक्शन ऐड हुआ है और पांच सेक्शंस को हटाया गया है। इसको देखते हुए यहाँ पे जो हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, वो ये बोलते हैं 1860 से लेकर 2023 के बीच में हमारे देश का जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो केवल अंग्रेज़ों के बनाए हुए लॉ के बेसिस पर चल रहा है, लेकिन अब हमारी सरकार इंश्योर करती है जो ये नए बिल्स हैं वो हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर देंगे, क्योंकि हमारा मेन मकसद है किसी अपराधी को पनिशमेंट ना देना, हमारा मेन मकसद है उसको जो विक्टिम है स्पेशली जिसके साथ में अपराध हुआ है उसको तुरंत न्याय प्रोवाइड करवाना, जल्द से जल्द यहाँ पर न्याय देना। तो इसके बेसिस पर यह बिल्स को इंट्रोड्यूस किया गया था। अब इस बिल के अंदर में कुछ डिटेल्स देखना चाहोगे तो यहाँ पर आपको नजर आएगा। पिछले साल 11 अगस्त को यहाँ पे दोस्तों आखिरी दिन था, तब यहाँ पे इस बिल को लेकर आया गया था, है ना। और फिर उसके बाद दिसंबर में दिसंबर में इसको वापस से रीइंट्रोड्यूस भी किया गया था, क्योंकि जो अमित शाह जी उन्होंने ये बोला कि इस बिल में कुछ और बदलाव की ज़रूरत है, तो उन्होंने वापस कुछ बदलाव कर दिए थे। जैसे कुछ केसेस को ऐड कर दिए थे कि भाई जो नकली जो जाली नोट होते हैं उसका कोई यहाँ पर व्यापार कर रहा है, उसको सर्कुलेट कर रहा है, उसके खिलाफ भी यहाँ पर कह सकते हो केस होगा, इसको एक टेररिस्ट ऑफेंस में ऐड किया जाएगा, है ना। इस बिल में जो डेथ पेनल्टी है उसको हमने एज इट इज़ रिटेन किया, यानी कि मौत की सज़ा भी यहाँ पर रखी गई है, उसको हटाया नहीं गया है। ये भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। कोई केस रेप का है, प्रिंटिंग का है, या कह सकते हो कि मतलब कि कहने का मतलब है कि मान लो एक लड़की के साथ में रेप हुआ है, तो उस केस में जो हमारे प्रिंटिंग पेपर्स हैं, जो न्यूज़ आर्टिकल्स हैं, वो अगर उसका नाम लिखते हैं तो वो नाम नहीं लिख सकते। अगर नाम लिखते हैं तो उसकी परमिशन लेनी होगी विक्टिम की, और बिना परमिशन के अगर नाम लिखते हैं तो उस व्यक्ति को या उस कह सकते हो प्रिंटेबल जो भी कंपनी है उसका जो भी डायरेक्टर होगा, जो मेन लीडर होगा, उसको अरेस्ट किया जाएगा लगभग दो साल के लिए। ठीक है, अब इसमें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को एग्जेम्प्ट किया गया, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है वो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट है, केस सुनेंगे तो नाम वहाँ पे लिखा ही जाएगा। ठीक है, तो उनको हटाकर बाकी जितने भी आ, कह सकते हो जो online content related media matters हैं तो वहाँ पर बिना परमिशन के चीज़ें कह सकते हो मेंशन नहीं करनी है। इसी तरीके से बहुत सारी और भी चीज़ें ऐड की गई, जैसे मॉब लिंचिंग। मॉब लिंचिंग यहाँ पर कह सकते हो बहुत ही ज़्यादा बड़ा अपराध यहाँ पर मेंशन किया गया है।
ठीक है, तो हमारा भारतीय न्याय संहिता बिल जो है इसमें इसने इंडियन पिनल कोड को हटाया। इसमें यहाँ पर क्या क्या हुआ वो मैंने आपको बताया। इसमें कुछ चैप्टर सेपरेट चैप्टर्स ऐड कर दिए गए नए ऑफेंस को लेकर कि भाई कोई झूठा प्रॉमिस करता है शादी का, वो भी उस पर्टिकुलर के इस पर्टिकुलर लॉ के तहत यहाँ पर अरेस्ट किया जाएगा। ठीक है, या फिर कह सकते हो कि ऐसे ही इसमें डेफिनेशंस कई सारी चीज़ें एक्सपैंड कर दी गई हैं, नए क्राइम्स को ऐड किया गया है, साइबर ऑफेंसेस को ऐड किया गया है। इसी प्रकार से जो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता यानी सीआरपीसी को जो हटाकर बनाया गया है, यह सिटीजन की प्रोटेक्शन के ऊपर बात करता है। जो झूठे वादों के ऊपर शादी करेगा, मतलब झूठे वादे किए शादी करने के लिए, है ना, शादी करने का झूठा वादा दे दे के यहाँ पर उसके साथ में सेक्सुअल इंटरकोर्स कर लिया दोस्तों, तो उस प्रकार के केसेस को यहाँ पर यह हैंडल करेगा। चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा डिजिटाइज कर दिया गया है, बहुत सारे डिजिटल चीज़ें यहाँ पर ऐड कर दी गई हैं, डिजिटल डॉक्यूमेंट्स का जो कॉन्सेप्ट है यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। तो ये आप देख पाएंगे कुछ चेंजेस हुए हैं इंडियन क्रिमिनल लॉ में। पहले अभी क्या होगा, ये जब इंप्लीमेंट होंगे ना, जब इसको लागू किया जाएगा एक जुलाई से, वापस न्यूज़ में आएंगे, बहुत सारे डिटेल्स एक्सप्लेनेशन होंगे, फिर से हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। अभी के लिए बस खाली इतना यहाँ पर न्यूज़ में है वो मैंने आपको बताया, इसको ध्यान रखना है। स्पेशली ध्यान ये रखना है कौन सा कानून हटकर कौन सा यहाँ पर नया आ रहा है। ठीक है, क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल हमारे जीएस पेपर नंबर थ्री डिफेंस एंड सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बात हो रही है एक्सरसाइज तरंग शक्ति के बारे में। आपकी बार पता होगा 2024 का जो प्रीलिम्स था, यहां पर भी एक अभ्यास के बारे में पूछा गया था। वो जो अभ्यास था वो था मित्र शक्ति। आपको मैंने पढ़ा रखा था कि भारत और श्रीलंका के बीच में होता है, लेकिन दोस्तों क्वेश्चन में भारत और बांग्लादेश लिखा हुआ था, इस वजह से वो पूरा का पूरा क्वेश्चन आप आराम से एलिमिनेशन टेक्निक का यूज करके सॉल्व कर पाए, क्योंकि उसमें पहले ही स्टेटमेंट गलत था, कल पढ़ाया भी है मैंने। तो अभी यहाँ पर एक और नया एक्सरसाइज, एक नया अभ्यास चर्चा में है तरंग शक्ति। और तरंग शक्ति इसलिए भी इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों क्योंकि भारत पहली बार, ध्यान रखना, अपना फर्स्ट मल्टीनेशनल एयर एक्सरसाइज को होस्ट करेगा अभी अगस्त के महीने में। तो हमारा कोई पहला मल्टीनेशनल एयर एक्सरसाइज होने वाला है, तरंग शक्ति नाम दिया गया है, तो ये अगस्त में भारत इसको होस्ट करने वाला है, ये यहां पर पता चलता है दोस्तों। और इस तरंग शक्ति में क्योंकि वर्ड है मल्टीनेशनल, मल्टीनेशनल मतलब कई सारे देश की एयरफोर्स इसमें शामिल होगी, तो इसमें लगभग दस देश दोस्तों यहाँ पे आने वाले हैं, पार्टिसिपेट करने वाले हैं, ये भी बताया जा रहा है। अभी थोड़े दिनों पहले इंडिया ने यूएस के साथ में भी एक एयरफोर्स एक्सरसाइज की है जिसका नाम है रेड फ्लैग एक्सरसाइज। फिर बताया गया जो तरंग शक्ति अगस्त में स्टार्ट होगा अभ्यास, इसमें कुछ और कंट्रीज भी आएंगी, पार्टिसिपेट करेंगे, जिसमें ऑस्ट्रेलिया है, फ्रांस है, जर्मनी है, जापान है, स्पेन है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, यूनाइटेड किंगडम है एंड यूएस है। उसके अलावा बस यही है दस कंट्रीज। जर्मनी यहाँ पर अपने कौन से फाइटर जेट भेजेगा, ये कंट्री कौन से फाइटर जेट भेजेगा, उसके बारे में इंफॉर्मेशन है।
और ये जो पूरा का पूरा अभ्यास होने वाला है ये दो फेसेस के अंदर में होगा दोस्तों। जो पहला फेस होगा वो यहाँ पे अगस्त के जो स्टार्टिंग के दो सप्ताह होने वाले हैं उसमें होने वाला है। जो सेकंड फेज होगा दोस्तों यहाँ पर वो बताया जा रहा है अगस्त से लेकर मिड सितंबर के बीच तक चलेगा। तो दो फेसेस में इस अभ्यास को कंडक्ट करेंगे। काफ़ी चर्चाओं में रहेगा तरंग शक्ति अभी जब news में आएगा, अभी एडवांस में इंफॉर्मेशन आ चुकी है तो थोड़ा सा आइडिया भी इसके बारे में ज़रूर से होना चाहिए ताकि जब आगे जाके पढ़ोगे तो आपको इसमें डायरेक्टली हेल्प मिलेगी। अब आगे आते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हैं आपके पास में बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसा आपने देखा बहुत सारे आर्टिकल हम डिस्कस करते हैं, जैसा अभी एक एडिटोरियल भी कवर करेंगे तो उस एडिटोरियल के पीछे बहुत सारा बैकग्राउंड डेटा है। वो सभी बैकग्राउंड डेटा दोस्तों यहाँ पे हम लोग बहुत डिटेल से हर एक चीज़ के तौर पर मैं यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाता हूँ। बहुत डिटेल से हर एक चीज़ यहाँ पर मैं एक्सप्लेन करता हूँ और वो सारी चीज़ें दोस्तों यहाँ पे आपको एक पीडीएफ में कंपाइल करके दी जाती हैं। वो पीडीएफ जो है प्रिंटेबल फॉर्म का होता है जिसका प्रिंट आउट वगैरह आप निकलवा सकते हैं। सबसे बड़ी बात, वो हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको देखने को मिलेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इस ग्रुप में आपका सारा का सारा करंट अफेयर का कंटेंट सिक्योर रहता है। किसी भी तारीख का पीडीएफ उठाओ, डाउनलोड करो, पढ़ो, डिलीट करो, अनलिमिटेड ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल हैं। ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. या फिर जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप फोर नाइन नाइन में ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। अब ज्वाइन करने के लिए करना क्या होगा, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि I want to join this group. वहाँ पे आपको रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को अच्छे से चेक कर लेना कि हाँ मुझे कहाँ पर फ़ायदे होंगे, किस तरीके से होंगे, और अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये पूरी तरह से इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। ठीक है, बाकी दोस्तों यार मेक श्योर क्या करो, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दिया करो। पाँच हज़ार लाइक्स का टारगेट है जिसको आप सभी लोग सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए आते हैं आज के एडिटोरियल डिस्कशन पे। हमारे न्यूज़पेपर में आज बहुत शानदार एडिटोरियल है, ठीक है, राइटर ने लिखा है, लेकिन राइटर के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट ऑफ व्यूज में मैंने यहाँ पर मेंशन कर रखे हैं। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि अभी जो कुवैत के अंदर में बहुत बड़ा फायर इंसिडेंट देखने को मिला जिसमें इकतालीस इंडियंस की जान चली गई। तो अभी यहाँ पे बताया ये जा रहा है कि जो गल्फ कंट्रीज हैं, स्पेशली इन सऊदी अरेबिया है ना, यूएई हो गया, उसके अलावा यहाँ पर कुवैत हो गया, बहरीन हो गया, ये सभी जो कंट्रीज है दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे इंडियंस जाते हैं काम करने के लिए, तो उनको अच्छे से रखा नहीं जा रहा है, उनकी जो वर्किंग कंडीशन है वहाँ पर वो बिल्कुल भी सही नहीं है। उसको लेकर भारत सरकार को कुछ करने की ज़रूरत है। वो क्या कर सकते हैं उसके सोल्यूशंस भी आगे मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले यहाँ पे गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के अंदर जो ये देश प्रेजेंट हैं, इन गल्फ देशों में जो दोस्तों यहाँ पर ये लोग जाते हैं, Saudi Arabia, UAE, Qatar, Bahrain, Oman में जो ये जाते हैं, इनकी संख्या बहुत ज़्यादा है, तो इनको प्रोटेक्शन देना भी उनका हक बनता है, बट वो लोग यहाँ पर इनको प्रोटेक्शन नहीं दे रहे हैं। ये एक सबसे बड़ी समस्या हमको दोस्तों देखने को मिल रही है।
तो अभी हम लोगों ने यहाँ पर कुवैत के अंदर में एक फायर इंसिडेंट देखा था, जहां पे पता यह चला कि बिल्डिंग के अंदर में आग लगने की वजह से लगभग 41 लोगों की जान चली गई और वो 41 लोग दोस्तों इंडियंस थे, जिनको एक ही जगह पर बहुत ही ज़्यादा क्राउडेड फॉर्म में रखा हुआ था। ठीक है, एक ही जगह पे बहुत सारे लोगों यहाँ पर उन्होंने भर दिया या ठूस के रखा हुआ था। तो ये दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम सामने निकल कर आती है। चलिए अब एक एक करके हर एक पॉइंट को बहुत डिटेल्स एक्सप्लेन करेंगे अच्छे से, बस खाली चीज़ों को सुनते हुए चलना, लास्ट में आपको मेंस का क्वेश्चन भी मिलेगा। तो जो इंडियन माइग्रेंट्स हैं गल्फ कंट्रीज में, उनकी स्थिति क्या है? देखो न्यूज़ क्यों हम डिस्कस कर रहे हैं कि हाल ही में जो कुवैत का केस है वो हमारे सामने नजर आया। वहां पे कोई प्रॉपर सेफ्टी नहीं थी। जो इंडियन माइग्रेंट्स गल्फ कंट्रीज में रह रहे हैं उनका लिविंग कंडीशन बहुत ही बुरा है, ऐसा हमने देखा है कई सारी रिपोर्ट्स के अंदर में। उनके साथ में सही व्यवहार नहीं हो रहा है और वो वो लोग वो हैं दोस्तों जो इन कंट्रीज को ग्रो करने में मदद कर रहे हैं। तो इस आर्टिकल में हम समझने की कोशिश करेंगे कि जो इंडियन माइग्रेंट वर्कर्स हैं गल्फ कंट्रीज में, वो कौन-कौन से चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं और कौन-कौन से स्टेप्स हम ले सकते हैं उनके हक की बात करने के लिए। गल्फ कंट्रीज में क्या करा जा सकता है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आखिरकार जो इंडियन वर्कर्स हैं गल्फ देशों में उनकी स्थिति, उनका स्टेटस क्या है। पहला पॉइंट, इंडियन डायस्पोरा जो दोस्तों यानी भारतीय लोग जो देखने को मिलते हैं गल्फ कंट्रीज में वो बहुत ज़्यादा हैं। ये data ministry of external affair का है। वो डेटा ये बोलता है कि लगभग 8.88 मिलियन जो एनआरआई हैं, जो लोग रह रहे हैं इंडियंस, नॉन रेसिडेंट इंडियंस, वो छह अलग अलग देशों में 8.8 मिलियन लोग केवल छह गल्फ नेशंस में रह रहे हैं, जिसमें से 3.1 मिलियन एनआरआई आपको देखने को मिलेंगे यूएई में रह रहे हैं, 2.59 मिलियन जो है सऊदी अरेबिया में है, 1.02 मिलियन कुवैत में है, 0.74 मिलियन कतर में है, 0.77 मिलियन ओमान में है एंड 0.32 मिलियन बहरीन में है। तो कुवैत भी यहाँ पर कोई कम नंबर के साथ में नहीं आता है दोस्तों, 1.02 मिलियन इंडियंस कुवैत में आज के समय पर रह रहे हैं। तो इंडियन कम्युनिटी एक बहुत बड़ी कम्युनिटी आपको गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल वाले देशों में देखने को मिल जाती है। इन देशों का जो टोटल वर्क फोर्स है, जो यहाँ पे लोग काम कर रहे हैं, उसका 30% दोस्तों इंडिया कंट्रीब्यूट कर रहा है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज या स्थिति निकल कर आती है वो है स्टेट वाइज ट्रेंड। ये तो हमने देखा कि इस देश में कितने कितने भारतीय हैं। अब ये देखते हैं भारत के कौन-कौन से राज्य से यहाँ पर कितने कितने लोग आपको इन गल्फ नेशंस में देखने को मिलेंगे। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर एक केरला माइग्रेशन सर्वे हुआ है 2023 का। वो एस्टिमेट ये करता है कि 2.2 मिलियन जो लोग हैं वो केवल यहाँ पर केरला से हैं जो माइग्रेट कर चुके हैं, और केरला से बहुत सारे लोग जाते हैं दुनिया भर में, स्पेशली गल्फ कंट्रीज में। और अभी कुवैत के अंदर जो 41 लोगों की जान गई है उसमें अधिकतम लोग यहाँ पर केरला से ही थे।
ये बताया गया। तो केरला से यहाँ पर जो 2.2 मिलियन लोग गए हैं दुनिया भर में, उसमें से 80% तो केवल गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल वाले देशों में ही हैं। उसके अलावा अब उत्तर प्रदेश, बिहार धीरे धीरे यहाँ पर ये भी काफ़ी ट्रेंड में आ चुका है। इसने केरला को रिप्लेस करना शुरू कर दिया। यहाँ से भी बहुत सारे लोग जा रहे हैं इन गल्फ कंट्रीज़ में, स्पेशली ब्लू कॉलर वर्कफोर्स के तौर पर। ये यहाँ पर दिखाया गया। अब आगे आते हैं, यहाँ पे बोला यह जा रहा है, तीसरा स्टेटस देखिए कि जो ज़्यादातर वर्कर्स गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में जो काम करने जा रहे हैं उनकी उम्र 20 से लेकर 40 साल के आसपास है। जो एक प्राइम एज होती है ना वर्किंग एरिया, वर्किंग एज में, यही एक मेन एज होती है काम करने की, 20 से 40 साल। उसी एज में सबसे ज़्यादा लोग वहाँ पर देखने को मिलेंगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है गल्फ कंट्रीज उन्हीं लोगों को मंगाएंगे, क्योंकि वही लोग यहाँ पे उनकी इकॉनमी में कॉन्ट्रीब्यूशन करेंगे, तो उनकी ज़रूरत है। दूसरी चीज़ यहाँ पर दोस्तों जेंडर अगर हम देखेंगे तो पहले क्या हुआ करता था, जो पुरुष हैं वो ज़्यादा जाया करते थे, बट हंटर रिपोर्ट ने दोस्तों यहाँ पे चौंका दिया। उन्होंने ये दिखाया कि महिलाओं का पार्टिसिपेशन बहुत तेज़ी से बढ़ चुका है पिछले कुछ सालों में, स्पेशली हॉस्पिटल्स की जॉब में यहाँ पर महिलाएं भी आज के समय पर गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल वाले देशों में जा रही हैं काम करने के लिए। तीसरा यहाँ पर है एजुकेशन। जो वर्कर्स आपको देखने को मिलेंगे तो यहाँ पे वो अलग अलग सेक्टर्स में काम कर रहे हैं, एजुकेशन सेक्टर में भी काम कर रहे हैं, है ना। कुछ आ, कुछ के पास में हाई स्पेसिफिक स्किल्स है तो उनके पास में जॉब्स अच्छी हैं, लेकिन कुछ यहाँ पे दोस्तों ऐसी कंडीशन में जिनके पास में जॉब अच्छी नहीं है, लो स्किल्ड वर्कर्स हैं वो, है ना। जो लो स्किल्ड वर्कर्स होते हैं उनको ब्लू कॉलर वर्कर्स बोलते हैं। वैसे जो इंडिया से ज़्यादातर जाने वाले लोग हैं, सत्तर परसेंट जो इंडियन माइग्रेंट्स दोस्तों वो लो सेमी स्किल्ड वर्कर्स हैं, उनसे ज़्यादातर वहाँ पे लेबर का ही काम करवाया जाता है, ज़्यादातर मोस्टली ऐसे ही यहाँ पर देखने को मिलेगा। लेकिन कुछ यहाँ पे दोस्तों कह सकते हो कि लो इनकम फैमिली से आते हैं, बट उनके पास में अच्छी स्किल्स होती है, अच्छी नॉलेज होती है, तो वो अच्छा फाइनेंशियल कंडीशंस मेंटेन करने के लिए वो अलग अलग गल्फ कंट्रीज़ में चले जाते हैं, है ना, स्कूल वगैरह में। तो इस तरीके से यहाँ पर उनको रख लिया जाता है। अब बात यहाँ पर यह है, स्थिति हमने समझी। अब ये बोला जा रहा है कि जो इंडियन माइग्रेंट्स है दोस्तों, जो इंडिया से लोग जा रहे हैं काम करने के लिए गल्फ कंट्रीज़ में, तो उसका इंपॉर्टेंस, उन भारतीयों का इंपॉर्टेंस भारत के लिए क्या है और उन गल्फ देशों के लिए क्या है, वो गल्फ देशों की कैसे मदद कर रहे हैं वहां जाकर और इंडिया की कैसे मदद कर रहे हैं, जरा इसको समझते हैं। पहले हम समझते हैं कि इंडिया के लिए वो लोग कितने इंपॉर्टेंट हैं। पहली चीज, वो देश दोस्तों भले ही यहाँ पर गल्फ कंट्रीज को ग्रो करने में हेल्प कर रहे हैं, लेकिन वो भारत के इकोनॉमी में भी कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। आपको पता होगा एक परिवार है, उसमें से एक जना गया गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल वाले किसी भी देश में काम करने के लिए। अब वो जब पैसा कमाएगा तो कमा कमा कर वापस इंडिया भेजेगा। तो जो वापस इंडिया जो पैसा आता है दोस्तों, उसको बोलते हैं रेमिटेंस। तो जो इंडियंस हैं वो गल्फ देशों से बहुत सारा रेमिटेंस कमाकर भेजते हैं। आपको पता होगा लास्ट ईयर इंडिया ने हर एक रिकॉर्ड तोड़ दिया। इंडिया दुनिया का पहला देश बना जहां पर इंडियंस अपने देश में 100 बिलियन डॉलर से ज़्यादा रेमिटेंस भेज चुके थे। तो यह रिकॉर्ड तोड़ रेमिटेंस इंडिया भेजता है अपने देश में, तो वो सब हमारी इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट हो रहा है। तो एक इंडिया के लिए ऐसे यहाँ पर ये लोग मददगार या हेल्प करते हैं। दूसरा यहाँ पे स्किल डेवलपमेंट।
यहाँ पे अगर आप देखेंगे दोस्तों, गल्फ कंट्रीज में यहाँ पर जो लोग जाते हैं, जो इंडियन वर्कर्स जाते हैं, वो नई स्किल्स गेन करते हैं, एक्सपीरियंस गेन करते हैं। लेकिन क्योंकि हर कोई व्यक्ति परमानेंटली वहाँ रहने नहीं जा रहा है, कुछ जा रहे हैं, कुछ परमानेंटली रहने नहीं जा रहे हैं, वो बस खाली इसलिए जा रहे हैं कि हमारी फाइनेंशियल कंडीशन सही हो जाए, मैं वापस इंडिया चले जाऊंगा। ज़्यादातर किस्से यही होते हैं दोस्तों, वो रिटर्न करते हैं वापस। लेकिन अब जब रिटर्न करेगा तो उसको अच्छा स्किल मिल चुका है, बढ़िया एक्सपीरियंस मिल चुका है, एक बढ़िया नॉलेज गेन कर चुका है। जो वो इंडिया आएगा उस नॉलेज, उस स्किल, उस स्किल को इंडिया के लिए रिप्रेजेंट करेगा, इंडिया में इंप्लीमेंट करेगा, तो हमारी इंडियन इकॉनमी के सेक्टर्स को ग्रो करने में वो हेल्प कर सकता है। तीसरा, इनहेंस इंडिया सॉफ्ट पावर। जो एक इंडियन डायस्पोरा, इतना बड़ा डायस्पोरा गल्फ कंट्रीज में प्रेजेंट है, इससे दोस्तों गल्फ देशों के साथ में भारत के जो रिलेशन है वो भी बहुत ज़्यादा मजबूत रहते हैं, है ना। कल्चरल एक्सचेंज हो रहा है, इन्वेस्टमेंट आ रहा है, बिजनेस को लेकर बहुत सारी डील्स हो रही हैं। गल्फ देशों को पता है इंडिया का इंपॉर्टेंस कितना ज़्यादा, इंडिया के वर्कर्स वहाँ पे काम कर रहे हैं। आगे इन गल्फ देशों को और भी वर्कर्स की ज़रूरत पड़ने वाली है, समझ गए। तो ये हो गया इंडिया के लिए इंपॉर्टेंस। इससे इंडिया को किस तरीके से मदद मिल रही है इन लोगों की वजह से, वो समझ में आया। दूसरा, अब यही लोग गल्फ कंट्रीज के लिए कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ज़रा समझिए। पहली चीज़ लेबर सप्लाई, सिंपल सी बात है। इंडियन माइग्रेंट वर्कर्स दोस्तों अगर ना हो तो इन गल्फ कंट्रीज में लेबर शॉर्टेज बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा अलग अलग सेक्टर्स में, स्पेशली कंस्ट्रक्शन में, infrastructure, health care, hospitality, domestic services. Kuwait के अंदर बात करेंगे तो इंडियन वर्कर जो है ज़्यादातर यहाँ पर आप देख पाओगे कंस्ट्रक्शन वर्कर्स में काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे बोला यह जाता है लेबर का शॉर्टेज ना हो, इसमें एक इंडियन माइग्रेंट का बहुत बड़ा रोल है। दूसरा इंपॉर्टेंस गल्फ कंट्रीज के लिए वो है डाइवर्सिटी एंड मल्टीकल्चरलिज्म। जो इंडियन माइग्रेंट वर्कर्स दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, वो जब गल्फ कंट्रीज में जाते हैं तो वहाँ पे अपना कल्चर भी साथ में लेकर जा रहे हैं, कस्टम, ट्रेडिशंस, लैंग्वेज, अपना खान पान। तो इससे क्या होता है, जो ट्रेडिशंस है या कल्चर है दोस्तों दोनों देशों का, वो आपस में एक्सचेंज हो रहा होता है, तो उसको भी, उसका भी एक बहुत बड़ा फायदा आपको देखने को मिलेगा। तीसरी चीज़ है इकोनॉमिकल ग्रोथ। जो इंडियन माइग्रेंट वर्कर्स हैं वो हमारी गल्फ कंट्रीज की हेल्प करते हैं, कैसे? इकोनॉमिकली ग्रो करने में। वहाँ पर जो इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज़ हैं उसको यहाँ पे बूस्ट कर रहे हैं। भैया कोई इंडस्ट्री वहाँ पे काम कर रही है, उस इंडस्ट्री को यहाँ पर वो बूस्ट कर रहे हैं, उसको बना रहे हैं, उसमें काम कर रहे हैं, तो वो इंडस्ट्री ग्रो कर रही है और ग्रो करके वहीं के लोकल लोगों के लिए जॉब्स को जनरेट कर रही है, है ना। तो उस देश की इकोनॉमी ग्रो हो रही है, नहीं हो रही है? डेफिनेटली हो रही है। तो गल्फ कंट्रीज के लिए यहाँ पर इंडियंस का इस प्रकार से एक और इंपॉर्टेंस देखने को मिलेगा। अब बात यह आती है कि ये सब तो ठीक है, इंपॉर्टेंस है, उन देशों को ज़रूरत है, लेकिन उनको केयर भी तो करनी चाहिए।
अब कहोगे केयर क्यों करें, पैसा दे रहे हैं। हाँ पैसे दे रहे हैं, लेकिन फिर भी केयर करनी एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी होनी चाहिए। क्योंकि दोस्तों प्रॉब्लम यह है कि जो इंडियन वर्कर्स हैं गल्फ कंट्रीज़ में, वो बहुत सारी समस्याओं से गुजर रहे हैं। अब जरा उसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहली समस्या यहाँ पर यह है कि कई सारे केसेस ऐसे हैं जहाँ पर बताया जाता है कि उनका एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है। जो ये माइग्रेंट्स हैं, स्पेशली जो लो स्किल्ड वर्कर्स हैं, जिनके पास में कोई स्किल नहीं है, बिल्कुल लेबर का काम करवाया जा रहा है, वहाँ पर जिसने रोजगार दिया हुआ है दोस्तों, वो उनको बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट करता है। टाइम पे पैसा ना देना, उनकी पेमेंट्स रोक लेना, घर वापस ना आने देना, अच्छा वर्किंग कंडीशन ना देना, जहाँ भीड़ भाड़ है वहीं पर उसको रहने के लिए बोल देना। तो ये दोस्तों बहुत ज़्यादा हो रहा है। दूसरा जो यहाँ पर चैलेंज है वो है रिक्रूटमेंट माल प्रैक्टिसेस। जो रिक्रूटमेंट एजेंट्स हैं, है ना, जो रिक्रूट करते हैं स्पेशली, वो यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा फीस लेने लगते हैं माइग्रेंट से, ठीक है। यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा। फिर बताया ये जाता है कि मतलब एक इंसान है वो जाना चाहता है ऐसा कहीं पे विदेश में, तो ऐसा तो जा नहीं सकता, बीच का कोई इंसान चाहिए उससे पहचाने वाला, लेकिन वो फिर फीस वगैरह चार्ज करता है बहुत सारे, है ना, फंसा देता है एक इंसान को। भाई इतना ज़्यादा यहाँ पर रिस्क तरीके से भेज देता है कि कहीं भी कभी यहाँ पर उसका मतलब उसको पहुँचा दिया जाएगा ऐसी उल्टी सीधी कंडीशन में, और जिसने जॉब पर बुलाया है या फिर वो जॉब पर गया, वो उसका जो इंसान है, है ना, वो क्या करेगा, वो अपने जितने भी लेबर को रखा है उसने उस, उनका पासपोर्ट जब्त कर लेगा, आने नहीं देगा, काम करवाता रहेगा, टाइम पर वेजेस नहीं देगा। बस खाली यहाँ पर क्या बोल दिया गया, यहाँ पे बोल दिया भाई आपको वहाँ पे सैलरी मिलेगी, महीने की 1 लाख रुपए मिलेगी, गए पता चला 25,000 रुपये या 30,000 रुपये मिल रहे हैं। तो ये भी दोस्तों एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। यहाँ पर ये एक माल प्रैक्टिस एक सबसे बड़ी दिक्कत है जहाँ पे लोगों को धोखा देकर भेज दिया जाता है। एक और चीज़ है वो है लीगल एंड वीज़ा इशू। जो वीज़ा होते हैं दोस्तों, वर्क परमिट्स होते हैं, वहाँ देशों से जो परमिशन आती है कि हाँ आप आ सकते हैं हमारे यहाँ पर, वर्क परमिट्स वो देते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो वो बताया जाता है कि जो हमारे माइग्रेंट्स हैं उनको एक बहुत बड़ा रिस्क होता है डिपोर्टेशन का। जो एम्प्लॉयर्स हैं लगातार उनको थ्रेट देते हैं, या तो यहाँ पर उनको बुरी तरह से एक्सप्लॉइट करेंगे या तो कहेंगे हम तुम्हें अपने देश वापस भेज देंगे। तो ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पर देखने को मिलती है। अब वो व्यक्ति यहाँ पर गया है काम करने के लिए, पैसा उसने खर्चा है, फिर उसके बाद में वहाँ पर जाके पहुँचा है, सोच रहा है कुछ अच्छा होगा, बट होता बिल्कुल डिफरेंट है। फिर एक और चीज़ आती है वो है पुअर लिविंग कंडीशन। जैसे मैं आपको बता ही चुका हूँ, अभी कुवैत में भी वही हाल था, जरे जरे से अपार्टमेंट में तीस तीस चालीस चालीस लोग भर देते हैं ये। तो जो माइग्रेंट्स हैं वो ओवर क्राउडेड एरियाज में रह रहे हैं, जिसका नेगेटिव इंपैक्ट उनकी हेल्थ पर पड़ता है। जैसे कुवैत के अंदर जो लेबर कैंप है दोस्तों, वहाँ पे हाल ही में आग लगी, लेकिन वो लेबर कैंप को अगर एनालाइज किया जाए तो वो ओवर क्राउडेड था। कुवैत के मिनिस्टर्स खुद कह रहे हैं उस बिल्डिंग के ओनर के खिलाफ में आ, कह सकते हो एक्शन लेना चाहिए।
क्योंकि वो बिल्डिंग के ओनर की गलती है जिसने रखा है इस तरीके से, उसे पता था दिक्कतें होंगी। प्रॉपर सेफ्टी मेजर्स नहीं है, आग बुझाने के कोई प्रॉपर इक्विपमेंट्स नहीं है और आपने ऐसी भसड़ भर रखी है तो कभी भी दिक्कत हो जाएगी, कैसे बचाएंगे आप बताइए। 41 इंडियंस लोगों की जान गई है, ये कोई मजाक थोड़ी है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे कुछ और भी लोग हैं जिनकी जान गई है, वो दूसरे कंट्रीज से बिलोंग करते हैं। फिर यहाँ पर आप देख पाएंगे एक और चीज़ है, वो है lack of data and invisibilisation of migrants. ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज आपको देखने को मिलेगा। होता यह है कि कितने माइग्रेंट्स वहाँ पर प्रेजेंट है, उनका ओरिजिन क्या है, कौन कौन से डेस्टिनेशन कंट्रीज़ हैं, कहाँ कहाँ पर है, उसको लेकर भी डेटा का बहुत ज़्यादा कमी भी है दोस्तों। कुछ डेटा है हमारे पास में, कुछ डेटा नहीं है। फॉर एग्जाम्पल कतर में अगर हम बात करेंगे तो डेटा को लेकर कोई प्रॉपर क्लैरिटी या प्रॉपर यूनिफॉर्मिटी नहीं है, है ना। अलग अलग एजेंसीज अलग अलग डेटा दे देती हैं, तो वहाँ पर कह सकते हो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि हमारे पास में डेटा होगा तभी तो यहाँ पे हम ज़्यादा से ज़्यादा बढ़िया तरीके से उन लोगों के लिए काम कर पाएंगे। फिर एक और प्रॉब्लम आती है legal frameworks and redressal mechanism. जो हमारे लीगल प्रोसीजर्स हैं या कह सकते हो कि जो प्रॉपर एक्ट है उनकी बहुत ज़्यादा कमियां हैं। उन कमी की वजह से भी दोस्तों जो माइग्रेंट पॉपुलेशन इंडिया से जा रही है वहाँ पर माइग्रेंट कम्युनिटीज़, उनके साथ में बहुत सारे अत्याचार हो रहे हैं। फिर एक और चैलेंज वो फेस करते हैं, वो है लैंग्वेज एंड कल्चरल बैरियर्स। भाषाएं दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर देती हैं। अब उनको वहाँ की भाषा नहीं आती है, उनको यहाँ पर हिंदी नहीं आती है, तो भाषा अलग हो गई। भाषा के साथ साथ दोस्तों दोनों का कल्चर डिफरेंस, कल्चर वहाँ का अलग हो गया, तो वो लोकल कम्युनिटी के साथ में जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं वहाँ पर उनके साथ में मेल मिलाप नहीं कर पाते, इसकी वजह से उनको बिल्कुल अकेले रहना पड़ता है, कोई सपोर्ट नहीं करता है, अकेले रह के जीवन काटना है, सुबह जाना है काम करके वापस आ जाना है, फिर जाना है काम करना है, फिर वापस आ जाना है, ये ज़िंदगी रह जाती है। फिर उसके बाद यहाँ पे एक और चैलेंज है, वो है डिस्क्रिमिनेशन, रेसिज्म। बहुत सारा डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव और रेसिज्म भी दोस्तों यहाँ पे नजर आता है वर्क प्लेस के अंदर में। यहाँ पे बोला जा रहा है कई सारी जगह पर उनके साथ में इतना भेदभाव होता है, सीधा उनके लाइफ के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है, उनकी वर्किंग कंडीशंस बहुत बुरी होती है, है ना। फिर इन सब चीज़ों की वजह से जब वो सब कुछ देख रहा है कि भाई यहाँ पे कोई कांटेक्ट नहीं हो रहा है, मुझे अकेले रहना पड़ रहा है, फिर वहाँ पर भी दिक्कतें हो रही हैं, कोई बात नहीं कर रहा है, कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है, किससे बात करूँ, किससे यहाँ पर अपना प्रॉब्लम समझाऊँ, क्या क्या बताऊँ, इसकी ये सब ना होने की वजह से दोस्तों उस व्यक्ति के ऊपर में जो मेंटल हेल्थ इश्यूज है वो देखने को मिलते हैं, जो स्ट्रेस है उसका माइग्रेशन का, अब वो स्ट्रेस बढ़ने लगेगा, एनजाइटी, डिप्रेशन, अलग रहना, फीलिंग ऑफ आइसोलेशन, ये सब चीज़ें दोस्तों एक इंसान में डेवलप होने लगती है। फिर एक और प्रॉब्लम है strain in family relationship. Family से ज़्यादा कांटेक्ट हो ही नहीं पाते, वो इतना दूर इंसान गया है एक स्पॉन्सरशिप के तौर पर, है ना, तो फैमिली से सेपरेट हो गया है, फैमिली बॉन्ड्स बहुत कमज़ोर हो गए हैं, फिर उसको टाइम वहाँ पे नहीं मिल पा रहा है, बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पा रहा है, टाइम है तो प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं मिल पा रही हैं बातचीत करने की, तो ऐसे बहुत दिक्कतें दोस्तों यहाँ पे आती हैं, जिस चक्कर में फैमिली रिलेशंस भी डैमेज हो जाते हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम्स इंडियन वर्कर्स स्पेशली जो गल्फ कंट्रीज़ में जा रहे हैं काम करने के लिए, वो सभी लोग फेस कर रहे हैं।
क्वेश्चन यहाँ पर एक ये भी आता है, जब इतना कुछ है तो इतने सारे लोग, लाखों लोग या करोड़ के आसपास लोग दुनिया भर में फैले हुए इंडियंस जो हैं, तो उनको सपोर्ट करने के लिए, उनके प्रोटेक्शन के लिए जो इंडियन गवर्नमेंट है वो कुछ कर रही है या नहीं कर रही है? उनके वेलफेयर के लिए कोई हमारे पास में लॉ है या नहीं है? है दोस्तों, कई सारे लॉज हैं। आइए मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। जैसे पहला है एमिग्रेशन एक्ट। ये एक्ट बहुत पुराना है, 1983 का यहाँ पर एक्ट देखने को मिलेगा। ये प्रॉपर कह सकते हो एक लॉ, एक प्रॉपर कानून हमको प्रोवाइड करवाता है जहाँ पे जो इंडियन वर्कर्स जा रहे हैं उनको रेगुलेट करने की बात करता है। प्लस जो रिक्रूटमेंट एजेंसीज होती हैं, जो हायर कर रही होती हैं, है ना, उनको बोला जाता है कि भाई आप प्रॉपर तरीके से जो रेगुलेशंस हैं किसी इंसान को वहाँ पहुँचाने के, है ना, तो उसको रजिस्टर करो, उसको रजिस्टर, उस एजेंसी को रजिस्टर करवाना और वो एजेंसी प्रॉपर तरीके से रूल्स फॉलो करे, ये फोकस करता है इमिग्रेशन एक्ट। उसके अलावा ई माइग्रेट सिस्टम आपको देखने को मिल जाएगा। एक ऑनलाइन सिस्टम है जहाँ पर स्किल और सेमी स्किल वर्कर्स को सपोर्ट किया जाता है, है ना, वो कहाँ कहाँ पर इमिग्रेट कर रहे हैं उनका स्टेटस पूरा का पूरा ट्रैक किया जाता है। प्लस ये जो पर्टिकुलर सिस्टम है, ये जो रिक्रूटिंग एजेंट्स होते हैं ना, जो रिक्रूट कर रहे होते हैं कि हाँ भाई आप आ जाओ काम देंगे यहाँ पे, तो वो एक्सप्लॉइट भी करते हैं कई बार, तो उनके एक्सप्लॉइटेशन को रोकने के ऊपर भी काम करता है ये सिस्टम। फिर आता है लेबर मोबिलिटी पार्टनरशिप। इंडिया ने ये लेबर मोबिलिटी पार्टनरशिप साइन कर रखा है गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के कंट्रीज़ के साथ में, यूएई से, सऊदी अरेबिया से, कुवैत से, बहरीन से, इन देशों के साथ में ऑलरेडी हमने अग्रीमेंट साइन कर रखा है। और इस अग्रीमेंट में बोला गया है कि हमारे वर्कर्स की वो सुरक्षा करेंगे, उनको प्रोटेक्शन देंगे। और इन अग्रीमेंट्स के अंदर में employment contract, model labour policies, worker rights, हर एक चीज़ को दोस्तों यहाँ पे रखा गया है। तो प्रोटेक्शन देने का काम है उनका, इस अग्रीमेंट में मेंशन्ड है। बट हो क्या रहा है, सिचुएशन पूरी डिफरेंट है अगर हम रियलिटी में देखें तो। उसके अलावा भी कई सारे इनिशिएटिव हैं, जैसे प्री डिपार्चर ओरिएंटेशन प्रोग्राम आपको देखने को मिल जाएगा, इंडियन कम्युनिटी वेलफेयर फंड देखने को मिल जाएगा। इसको एस्टेब्लिश किया गया है ताकि एक इमरजेंसी फाइनेंशियल सपोर्ट दी जा सके इंडियन वर्कर्स को जो विदेशों में रह रहे हैं। जब जब उनको दिक्कत आएगी तो एक सपोर्ट देगा, medical assistance, financial support, legal assistance. उसके अलावा इंडियन वर्कर्स रिसोर्स सेंटर, ये भी एक इनिशिएटिव है, इसको सेटअप किया गया है दुबई के अंदर में, ठीक है। फिर चार और सेंटर्स यहाँ पे अप्रूव करे गए हैं, यूएई में, सऊदी अरेबिया में, कुआलालंपुर में, ताकि वो गाइडेंस और सारे के सारे जो कह सकते हो कि सपोर्ट है वो प्रोवाइड करवा सके हमारे इंडियन वर्कर्स को वहाँ पे। फिर अवेयरनेस कैंपेन यहाँ पे चलाया गया, एक कैंपेन है जिसको बोला जाता है सुरक्षित जाएं परीक्षित जाएं, go safe and go trained, ये लॉन्च किया गया ताकि जो लोग यहाँ पे यहाँ से माइग्रेट कर रहे हैं दूसरे देश में उनका सेफ और लीगल माइग्रेशन किया जा सके, वहाँ पे उनकी एक प्रोटेक्शन के ऊपर भी ध्यान रखा जा सके। तो ये सारे लॉज, नियम कानून हमारे पास में प्रेजेंट है, बट प्रॉब्लम है उसका इंप्लीमेंटेशन सही से नहीं हो रहा है। अब एट द लास्ट राइटर यहाँ पे इसके वे फॉरवर्ड बताती हैं कि आखिरकार हमें आगे क्या करना चाहिए, इसका सोल्यूशन क्या है। सबसे पहला सोल्यूशन यहाँ पर यह है स्ट्रेंथनिंग लीगल फ्रेमवर्क। इंडिया को काम करना होगा, जो अपने लॉज हैं, नियम हैं, उनको और मजबूत करना होगा। जहाँ पे हम बार बार इन देशों के साथ में जब भी कोई मीटिंग होती है, डिस्कशंस होते हैं, तो अपने वर्कर्स के राइट्स की प्रोटेक्शन की बात करेंगे हर बार।
दूसरा है improving regulation of recruitment agents. जो ये कंपनियां रिक्रूट कर रही हैं इंडियंस को, तभी तो वो इंसान जा रहा है वहाँ पे, तो वो कंपनियां बिल्कुल भी एक्सप्लॉयटेशन ना करें, उनसे कोई ज़्यादा फीस चार्ज ना करें, कोई कॉन्ट्रैक्ट का वॉयलेशन ना करें, है ना, इसको भी इंश्योर करना ज़रूरी है। तो इन रिक्रूटमेंट एजेंट्स को, जो बीच के एजेंट है दोस्तों, इनको रेगुलेट करने की ज़रूरत है। तीसरा है यहाँ पर एक रोबस्ट ग्रीवांस रेड्रेसल मैकेनिज्म बनाने की ज़रूरत है। कहने का मतलब है वो व्यक्ति जिनको जो वो बेसिकली वहाँ पे काम कर रहे हैं, मान लो कोई तकलीफ है, कोई दुख है, किसी चीज़ की परेशानी है, तो वो कहाँ पर मेंशन करें। तो उनके लिए यहाँ पर दोस्तों ऐसा प्लेटफॉर्म बनाने की ज़रूरत है ताकि वो हर एक अपनी कंप्लेंट को वहाँ पे फाइल कर सके, उनकी सुनवाई की जा सके, कुछ गलत हो रहा है तो उनको बचाया जा सके वहाँ पर, समझ गए। फिर एक और चीज़ हो सकती है, वो है एनहांस डिप्लोमेटिक एफर्ट्स। गवर्नमेंट को जो अपनी बातचीत है वो गल्फ देशों के साथ में बहुत ज़्यादा बढ़ानी होगी। जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, जब जब यहाँ पे डिस्कशंस होंगे, कोई बायलैटरल मीटिंग होती है या कैसी मल्टीलेटरल मीटिंग होती है, तो वहाँ पर इंडियन माइग्रेंट वर्कर्स के राइट्स की बात करनी होगी, ये ज़रूरी है हमारे लिए। फिर उसके बाद में एक और काम कर सकते हैं, जो ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स है उसको बढ़ावा दिया जाए। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जो बायलैटरल डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं, मान लो अगर इंडिया किसी एक देश के साथ में मिलकर काम कर रहा है और वो देश हमारी फिर भी नहीं सुन रहा है, तो हमें इस मुद्दे को United Nation Human Rights Council में उठाना होगा। इंडिया को यहाँ पे कुछ और चीज़ों को यहाँ पर आगे लेना होगा, United Nation Human Rights Convention, worker rights की बात करनी होगी। इंडिया को यहाँ पर जो रिपोर्ट्स हैं अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन की, जैसे आईएलओ की, वो यहाँ पर यूज़ करनी होगी कि भाई यहाँ सभी जगह पर ये जितने भी इंटरनेशनल बॉडीज़ है वहाँ पर वर्कर्स के राइट्स की बात की गई है, तो आप हमारे इंडियन वर्कर्स को राइट्स उनके क्यों नहीं दे रहे हैं, आप उनको प्रोटेक्शन क्यों नहीं दे रहे हैं, आप उनके साथ में एक्सप्लोइटेशन क्यों कर रहे हैं। तो इंडिया को इंटरनेशनल लेवल पर यह मुद्दा उठाना होगा अगर कोई कंट्री हमारी नहीं सुनता है बायलैटरल डिस्कशंस में तो। फिर एक और चीज़ हो सकती है, वो है एनहेंस्ड वेलफेयर मेजर्स। हमें ज़रूरत है कि अलग से जो बजट है दोस्तों वो लेकर आया जाए इंडियन कम्युनिटी वेलफेयर फंड के लिए, जहां पर एक इमरजेंसी असिस्टेंस प्रोवाइड करवाया जा सकेगा। जो इंडियंस स्पेशली गल्फ नेशंस में रह रहे हैं वहाँ पे सेंटर्स हम खोलेंगे ताकि उनको एक प्रॉपर सर्विस मिल सके, यानी उनके ऐसा ना लगे कि भाई हमारे कोई बचाने के लिए नहीं होगा अगर हमारे साथ में कुछ गलत होगा इस देश में, तो प्रॉपर एक सपोर्ट यहाँ पे उनको मिला हुआ है, बिना किसी डर के, बिना किसी दबाव के वो काम कर सकेंगे। फिर एक और करना, काम करना होगा, स्किल डेवलपमेंट को प्रमोट करना ज़रूरी है। गवर्नमेंट को स्किल ट्रेनिंग और सर्टिफिकेशन प्रोग्राम्स देना ज़रूरी है यहाँ पर माइग्रेंट वर्कर्स को, जिससे क्या होगा, कोई माइग्रेंट वर्कर वहाँ पे जाएगा, अब उसे कुछ आता ही नहीं है तो दोस्तों उसका एक्सप्लॉयटेशन डेफिनेटली होगा, लोग करेंगे वहाँ पे लेबर में काम करवा करवा के। तो उसको यहाँ पर स्किल ट्रेनिंग दे के भेजा जाए, सर्टिफिकेशन प्रोग्राम्स दिए जाएँ, जिससे वो दिखा तो सकेगा भाई मेरे पास में स्किल्स हैं, मैं अच्छी जॉब के लिए आया हूँ, मैं यहाँ पर कोई दूसरे काम के लिए नहीं आया हूँ, समझ गए। तो इससे यहाँ पर क्या होगा, एम्प्लॉयबिलिटी उनकी इंप्रूव होगी, उनको एक बढ़िया जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी।
फिर लास्ट काम कर सकते हैं फाइनेंशियल लिटरेसी को प्रमोट करना, ये भी यहाँ पर एक बढ़िया सोल्यूशन है। जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं इनको प्रॉपर तरीके से पैसों का फाइनेंशियल नॉलेज देना यहाँ पर ज़रूरी है कि कैसे आपको आपके फाइनेंसेस सारे के सारे मैनेज करने हैं, कैसे वहाँ पे उधारी के तले नहीं दबना है। कई बार लोग जाते हैं वहीं पर डेट ट्रैप में फंस जाते हैं, ठीक है, वही पैसा नहीं चुका पाते। उनको हर एक चीज़ बतानी होगी, रेमिटेंस क्या होता है, इन्वेस्टमेंट्स क्या होता है, हर एक चीज़ को इन्फॉर्म करना होगा, क्योंकि जितना ज़्यादा अवेयरनेस होगी उतना ज़्यादा बढ़िया डिसीजंस अपने लाइफ को लेकर वो ले सकेंगे। तो ये यहाँ पर इसका एक सोल्यूशन हो गया। तो ये था पूरा का पूरा होलिस्टिक इशू, इसको समझने की ज़रूरत है। इंपॉर्टेंट मुद्दा है आज के समय पर कि जो Indian workers Gulf Cooperation Council के अंदर इन देशों में जो प्रेजेंट है उनके साथ में क्या हो रहा है। हमें अभी गवर्नमेंट को ये कदम उठाने की ज़रूरत है, समझ गए ना। चलिए आते हैं आज के मेंस के क्वेश्चन के ऊपर, देखते हैं आपने कितने अच्छे से सारी चीज़ों को सुना है और कैसे आप इसका आंसर लिखते हैं। क्वेश्चन है, what are the challenges faced by Indian workers in Gulf countries and also discuss the importance of Indian migrant workers for Gulf countries. यानी कि जो इंडियन वर्कर्स गल्फ कंट्रीज में काम कर रहे हैं, खाड़ी देशों में काम कर रहे हैं, उनके साथ में क्या-क्या समस्याएं देखने को मिल रही हैं वो बताइए। साथ ही साथ में ये भी डिस्कस कीजिए कि ये जो इंडियन माइग्रेंट्स है वो उन देशों के लिए कितने ज़्यादा ज़रूरी हैं, उन देशों के लिए उनका क्या महत्व है, वो आपने समझाना होगा ढाई सौ शब्दों में। एक बार हिंदी में रीड कर देता हूं ताकि हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट भी बढ़िया से पढ़कर एक अच्छा सा आंसर लिख सकें। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि खाड़ी देशों में भारतीय कामगारों को किन चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। खाड़ी देशों के लिए भारतीय प्रवासी श्रमिकों के महत्व पर भी चर्चा करें। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना है। आंसर लिखने के बाद में कहां पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहां पर जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, वहां पे ऑलरेडी 78,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर वहां पे सबमिट कर सकते हैं। अपने आंसर को सबमिट करने के साथ साथ एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करेंगे बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी, सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हैं। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हैं कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो इस प्रकार से कोऑपरेटिव वे में वो पूरा का पूरा ग्रुप काम कर रहा है दोस्तों, ठीक है। चलिए, आई होप आपको मज़ा आया होगा, बहुत सारी जानकारी मिली होगी। तो ये था आज का हमारा डिस्कशन। बाकी कल से आपका एक बढ़िया एनालिसिस आएगा। अपने सजेशन जो मैंने मांगे स्टार्टिंग में ज़रूर से दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।